मुझा प्रकर प्रकाश मिश्चा और आप देख रहे हैं मिशन 2020 मिशन 2020 जरिया है आप जनता के नुमाइंदों के रूप में जनता के रूप में सीधे बात करते हैं सरकार से और सरकार आपके सवालों का जवाब देती है साधना न्यूज इसी क्रम में अब इस सिलसले को आगे बढ़ा रहा है इस से पहले हमने मिशन 2020 में आपको SME सेक और भारस सरकार के ही नुमाइंदे के रूप में हमारे संग सांसद भगस सिंग कोशियारी जी मौजूद है और विश्वा मित गुरूप से हमारे साथ मौजूद है मनोचांद जी तो जानने की कोशिश करेंगे कि मिशन 2020 के जरिए क्या सरकार देना चाहती है आने वाले 5 सा सालों के अंदर सौस दिन सरकार के पूरे हो गए हैं और सरकार ने क्या कुछ किया है क्या कुछ धर्ती पर दिखाई देगा इस पे हम चर्चा करेंगे लेकिन इससे पहले आपको बताना चाहूंगा कि साधना न्यूज पिछले आठ सालों से वो सब कुछ आप तक पहुंचा रहा है जो आपका हक है आपके सरोकार हैं चाहे वो भक्ती की दुनिया की बात हो तो साधना न्यूज भक्ती के जरिये जो कुछ आप तक पहुंचा रहा है अंधविश्वास को खतम कर रहा है और साथी साथ ईश्वर भी हमारा एक ऐसा चैनल है जो अंधविश्वास को खत कर रहे हैं तो आज मिशन 2020 के तहट हम सबसे पहले आपको बताएंगे जो सरकार ने कानून बना दिया है कि कोई भी भूका इस देश में नहीं सोएगा और इसी के उपर सरकार कैसे काम कर रही है इसी को हम शुरुआत कर रहे हैं आप सभी का स्वागत करते हुए खासकर राम विलास पासवान जी आपका और साथी साथ कोशियारी जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है पहला सवाल साधना ग्रूप के ग्रूप एडिटर मालविया जी से जानना चाहेंगे किशोर मालविया जी आपका क्या सवाल है आए दिन हम लोग ख़बर सुनते रहते हैं कि कहीं हजारों टन गेहुं सड़ गए कहीं चावल बरबाद हो गए कि सरकार ने पिछले दिनों कोशिच की थी प्राइवेट पबलिक पाटि पार्टनर्शिप में भंडारन के लिए लेकिन किसी वज़े से वो सफल नहीं हो पाई राजसरकार के असायोग की वज़े कहें या आपके कठीन शर्तों के आपके कडे नियमों की वज़े से वो सफल हो पाया क्या आपकी कोई ऐसी योजना है कि उन लियमों को थोड़ा सरल करें या ऐसी कोई योजना है कि भंडारन का काम पूरी तरह से प्राइवेट हातों में सोपा जाए पब्लिक डिस्टिपिशन सिस्टम पीडियस के माधियम से जो है हम जो आनाज लोगों तक ले जाते ह है तो उसमें सबसे पहले भंडारन होता है हमें स्टोरेज करते हैं स्टोरेज की जो छमता है उसमें तीन तरह के चार तरह के स्टोरेज हैं एक स्टोरेज हम लोग करते हैं जो एफसी आई है जो भारत सरकार के द्वारा है एफसी आई का अपना गुदाम है दूसरा गुद है जो एस्टेट कर्प्रेशंस हैं जिस तरीके से हमारा एफ्सी आई है उसी तरीके से सटेट्स का भी है और चोथा है कि जो प्राइविट के द्वारा हम जो है पी जी के माधियम से हम एस्टूरेज की विवस्ता करते हैं तो जो जहां तक FCIA का सवाल है उसमें तो बिल्कुल उसमें कोई कोई अनाज सरने का या खराब अनाज का प्रवधान नहीं है और लॉसेस भी कम हैं लेकिन उसको और हम चूस्त और दुरुस्त करें इसके लिए हम भविस्थ में हमने बिल्कुल योजना बना बना लिया है कि क ऐसे हमारा माल एक जगह से तीन-चार जगह पर सिकाइते मिलती है एक जगह तो जाते हैं जैसे मानते हैं कि पंजाब है हर्याना है वहां से हमारा समान बिहार जाता है चावल गहुं जाता है तो एक क्याकत है कि जहां टांस्पोर्टेशन है प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि तीन भाग में इसको बातने की सोचना चाहिए कि भंडारन रहे एक के हाथ में, टांस्पोर्टेशन रहे दूसरे के हाथ में और तीसरा जो है डिस्टिबूशन का काम चेक रहते हैं कि तीसरे के हाथ में रहे. तो जो रेल से रेक जाती है उसमें कम सिकायत है, लेकिन सिकायत जादे है रेक से जब गोदाम में अनाज जाता है, तो वहां हमारे पास में भी कोई ट्रांसपरेंसी नहीं है, टेकनिक नहीं है, कि हम पता लगाबे कि सही मामले में वो अनाज वहां कितना पहुँचा है, और वही आनाज पहुँचा है कि दूसरा को या in a haj पहुचा है, घटिया किसी मकात नहीं पहुचा है, और तीसरा जो है, वहाँ से गोडाउन से ले करके और यह थो पूर प्राईस स्वाप है, वहाँ तक समान जाता है, उसमें भी काफी सिकायतें हैं, हर राज की सिकायत नह वहारे यहां जो है बहुत ही अच्छा है सबसे अच्छा आपका जबकि नख्सलाइट एरिया कहा जाता है चछतिस गड़ वहां है वह जो महिलाएं है वह जाकर के गरिब से गरिब महिलाएं भी जो है वह अपना अनाज किसी भी दुकान में कहीं जाज़ यह नहीं है कि आप यह दुकान में आपका चाहिए कहीं से भी ले सकते हैं आटोमेटिक आपके कार्ट के उपर में रिवेट होते जाएगा आपको भी लेगा लेकिन काफी बिहारों इसे जगहें और भी राज हैं जहां तो गो दाउन से जो आना जाता है प्यर प्राइस सॉप डिलर के यहां उसमें भारी मातला में गोलमाल होता है और फिर जो फेर प्राइस सौफ से जो बेनिफिसरिज के पास में जाता है लाभरती के पास में जाता है वहां भी सही धंक से नहीं पहुच पाता है और ना उसकी क्वैंटिटी सही राती है ना क्वैलिटी सही राती है तो एक हमारे साम को हम कैसे online करें कैसे हम सुधार करें क्या उसमें आध्रिक आध्रिक्तम हम जह है टेक्नलोजी का इस्तेमार करके इन चीजों का हम जह है निगदानी करें तो यह हमारे सामने में सबसे बड़ा चीज है लेकिन एस्टेट गोवर्मेंट भी कहीं खडिती है डारिक्ट प्रकुर इस्टेट कई परुट निकलती है बुट जगह पर कहीं किसान है कि खरीद रही हुवा उसका गल्ला च्यगतने सर ने लगता है लोगोगा दिमाग में लगता है यि के मृल है ये सर रहा है लेकिन वह अफसे आई का नहीं है तो एक तो हम गोदाम की छंपता को हम बरा रहे हैं दूसरा हमारा मकसद है कि गोदाम को हम नजदीक ले जाएं चुकि हम जितना गोदाम में से समान जाता है और वहां से 30 किलो मीटर 40 किलो मीटर तक कह गते हैं बाइरोड जाता है तो उसका ट्रांस्पोर्टेशन में भी बहुत खर्चा लगती है जदी वही नजदीक प्रोक्यूर्मेंट में भी बहुत दिक्कत होता चैनरी पर तो समान खरीट करके उढ़ा ढ़ा जा सकता है और दूसरा जो आपने कहां वह जो प्रेबट प्के जी का मामला ह वह तो हमारा अलग है मामला उसमें एसमें थोरा राज सरकार को उसमें जल्दी बाजी करने का विसकता है कही नो सी नो औब्एक्शन सर्टिफिकर देने में ही देरी लग जाता है कभी कलेक्टर के कार्जाला में देरी लग जाता है और तीन तीन दो साल तीन स्ट्रीशन सिस्टम सही हो जाए चुकि कभी कभी जानते हैं जैसे हम ट्रैक्स ले जाते हैं तो हम यहां से ले गए उत्र प्रदेश में ले गए अब वहां जाकर के साइड में परा हुआ है उसके बाद किया गते हैं कि डैम हम लोगों को जुर्माना लगता है डेलवे का मारे सामने में यह चैलेंज है पसात अपने कहां किसानों को परेशानी सामना ना पड़े लेकिन समस्या यह सब से परिशानी इसलिए कि साएने जैसे कि तैस् yogh पाड़ी यह बिचॉलिए ज्यादा मुनाफा कमाते हैं और किसान को आप उसका हग नहीं दे पा रहे हैं यह क्या वज़े नहीं है हम इसको सही नहीं मानते हैं इसलिए कि किसान को आज किसान इतना जागरू को अब भले किसान का इस मामले में मतबद हो कि जो हमको MSP प्राइस मिल लाए वो हमको जो मिलमम सपोर्ट प्राइस से वो कम है यह हो सकता है लेकिन अभी यह शुकायत रही है की जो हम कसामान खड़ीते हैं उसको इसका साहरी मिलता है यह समान यह बात सही polish है कि यहां ने कहां कि हमारे पास में जो भनुका समता है जिसे अब 614,000 हमारा 614,000 टन हम गारा जो है डिस्ट्रिबुशन सिस्टम में हमको आवस्चता है अब जिदी अनाज मानेते हैं कि 12,000,000 टन हो गया तो निचीत रूप से जो है उस परस्तिती में क्या गते हैं कि वो दिखते हैं और राज सरकार को भी इसके लिए प्र एंड हैं पैसा देते हैं जहां जाये अपना रही पैसा लिजे उसमें दिकत रही हैं दिकत कहां होती है दिकत होती है जिसे मानते हैं अपोज़ कर लिजे का आपका मद पहसे है यह मदत परदेश में जिसे हमने अभी Talos,000,000 पकोइंटल देंगे अब वहारा की सरकार कहती है कि नहीं हम इसमें 200 रुपया जो है हम बोनस के रूप में देंगे तो जो बोनस वहां जदी मिलता है किसान को तो सभाविक है कि वहां जितना आनाज होता है किसान को इंसेंटिव मिलता है वहां किसान बहुत जादे परिदा करना शुरू करते हैं और जिदी बगल में जो ए कर दे रहे हैं आपके साथ में बागत सिंग को मजूद है उत्तरप्देश को भी समस्तें उत्राखंड को भी 9000 करोड से ज्यादा का गन्ना किसानों का बकाया है 6,600 करोड रुपया आप ब्रिन दे रहे हैं ब्याज मुक्त करके चीनी मिलों को क्यों नहीं कोशियारी जी आप दिलवा दे रहे हैं आप भी सरकार में हैं किसानों को उनका हग क्यों नहीं मिल रहा है बकाया क्यों नहीं जा रहा है मैं सुछता हूं कि आप एकदम मंद्री जी ने का कि मद्यप्रदेश में धाइस अरुपया एक्षटा बोनस तिया जा रहा है जो दूसरी जगह नहीं दिया जा रहा है अब वहां के किसान को बड़ी सुवेदा हो गई मगर दूसरी जगह उसके कारण से कुछ नो कुछ समस्या खड़ी हो गई ऐसे यह जो कर आक है यहें अब परम पलिटिक्स मैं भी से को बोला हूं कि इसमें हमारे जु सरकार है मेरी भी पिसरकार को व नो हमारी शरकारों में इसा लगता है हम किसान ही अविक हैसी दोड़े हैं और हम किसान ही टैसी बंद कर के इतना NSP लगतेह ग कंदे के अंदर तु मेरा आणव कि आखिर उत्तर प्रदेश अगर एक्सव पीजासी दे रहा है तो मैं तो सबस्टीज दो तर राखन डॉले वरिहाँ दो सबस्टीज दे रहे हैं तो यह एक ऐसी समस्या है जब कि सायद जादे जानते हैं कृसी और उसको असमें खाते उसमें है तो महाराष्ट मैं दूसरे प्रदेश में इतना नहीं है तो यह MSP की समस्या उसमें तो हम लोग बड़ी आसानी से दे देते हैं कि किसान को कि हम तुम को इतना पैसा है मुसको दे रहे हैं समर्थन मूले दे रहे हैं और जब देने की इस्टित आती है वो साय सरकारी कॉपरेटिव हो चाहे प्राइवे गन्य की कीमत कम मिल रहे हैं उनका कैने का अब अगर यहां आपनी बोल दिया कि वहीं नहीं नहीं चीनी के दाम बहुत बढ़ गए सरकार ने चुंकि अभी सरकार बदली बड़ी बड़ी पर तो इलेक्शन की समगी बात बता रहा हूं तो किसानों ने मुझ को सीरे का अभी गोवर्मेंट है नाम भी उसका अंडी है तो नेशनल उसमें सोच करके मुझे लगता है कि हम सब लोग एक नई स्थिती सोचेंगे जिससे भरसी में यह गन्ना कीमत वाले जो ही समस्या आगे नोट है इसके बारे में जरूर सरकार को विचार करना जाए बें मैं मानता हूं पासवान जी कुछ कहना चाह रहे हैं नहीं हम इसमें अधना ही enquितना चाहेंगे देखिए जो गर्ना किसान का मामला है उसमें सेंटरल गौर्वर्मेंट का काम है एफ लगत देल जो पूरा का पूरा राज सरकार के जी में है उसमें Central Government का कहीं इंटर्फेरंस नहीं होता है हम लोग जब आए थे अभी एक सब्सक्राइब पासवां जी आप ही ने कहा आज वो साथ हजार करोड उपया बचा है साथ हजार करोड उपया में अकेले पांच हजार करोड उपया जो है उत्तर प्रदेश के सरकार उत्तर प्रदेश के जो है मिल माली के उपर में है मिल माली काता है कि हम मिल बंद करने जा रहे हैं किसान काता है कि हमको पैसा दो नहीं तो आंदोलन करेंगे चीनी का हालात यह होता है कि चीनी का दाम एक बार जब घड़ जाता है अभी चीनी का इस टोख हमारे पास में चीनी की कमी नहीं है हम एक्सपोर्ट क्या को थे कि इंसेंटिफ दे रहे हैं евид track छले रहा है कि पम लोगों से इतना बन पा रहा है कि हम चाहते हैं और कोई मील मारी के लिए के लिए नहीं दे रहे हैं हम यह दे रहे हैं किसी तरिके से किसान का बकाया जो है राशीका पेमिन्ट हो जाए लेकिन उसके बाश हुआ किसान का हासर के उत्तर प्रदेश के बकाय राशी का पेमिंट नहीं हो रहा है क्यों नहीं हो रहा है तो उस्यारी साहिब ने कहा कि जब एफार्पी तय होता है कि हम 210 रुपिया पिछली बार तै हुआ उत्तर प्रदेश की सरकार ने कहा मिल मालिक किसान से कहा मिल मालिक से कहा कि आपको देना होगा 280 रुपिया मील मालिक को उसमें में तैयार नहीं होना चाहिए था जब मील मालिक तैयार हो गया पहले कि हम 280 रुपिया देंगे अब वो कहता है कि नहीं एफ आरपी तो यापका 210 रुपिया है और ये जो 70 रुपिया जो एक्स्ट्रा है वो हमको लग रहा है ये हम हमारा लॉस में जा रहा है तो इसके कारण वो कहते हैं कि अलग कहते हैं कर रहे हैं तो इसलिए हमने कहा कि जो हम लोगों का जो में मकसद है हम चाहते हैं कि हमारा चीनी का मील बंद नहीं हो लेकिन हम ये भी चाहते हैं कि जो हमारा कमिटमेंट करते हैं मील माली कमिटमे कर देंगे और यह जो soft loan की विएस्था कर देजिए हम पैसा पेमेंट कर दें वे लेकिन इसके दिए बाप जूत बाफ़ पैसा प्रेमेंट केंकर नहीं हुआ है तो तिसरे साल में जा करके फिर क्या गते कि मार्केट में अभी चीनी का दाम लोग करें कि बहाओ थोड़ा बर जाना चाहिए बरता ना चाहिए उस समय में जा करके फिर चीनी का दाम पांच गुना हो जाएगा तो इसको इसको कैसे किया जाए हमने राज के मुखमंतरी का सम्मेल भी हमने बुलाया था महंगाई के उपर में बुलाया था इसके उपर में है तो हमारा बहुत जादे एसकोप नहीं है इसलिए हमने लास्ट में एस्टेट गोवर्मेंट को कहा कि गन्ना के किसान को बकाया मिले यह आपकी जवाब देई है आपको जो भी कदम उठाना है कदम हम आपको पूरी आजादी देते हैं महिन स्वरूप जी ओल इंडिया वेंचर के प्रेसिडेंट है वो एक सवाल आप से पूछना चाले मंत्री जी आप से सवाल यह है कि प्रदान मंत्री ने एक नारा लगाया है कि मेक इंडिया तो इसमें आपकी मिनिस्ट्री क्या करेगी कि नई टेक्नोलोजी कुछ ला रही है हिंदोस्तान में कुछ एंकरेज करेगी फॉरन इंवेस्टर्स को आने के लिए जैसे के अग्रिकल्च्रल प्रोड़क्टिविटी हिंदोस्तान में बड़े मेक इंडिया मेड इन इंडिया दो नारा था कि भारत में बनाओ और पूर समान जो है दिल्ली में ही मिल जाता है लेकिन फिर भी उनकी कोशिस रहती है कि आज कल के दो बच्चे को देख करके हम प्रेसान हो जाते हैं कि आप किसी को गिफ्ट देने जाईए तो वह पाच्छा साल साथ साल का बच्चा है वो सबसे पहले देखता है कि ब्रेंड कौन है पहले हम लोगे समय में होता था कि मूल देखता था कि कितना का समान है अब पैसा के कीमत नहीं है अब ब्रेंड की कीमत है कौन ब्रेंड लेकर के आए हैं आप तो यह हालत हो गया है तो अब उसकी उपर में चल रहा है दुनिया चल रहा है अब हमारा ही समान जा करके आप च चले जाएए बढ़ियां से बढ़ियां जो है सकपड़ा मिलेगा और उलट करके नीचे में देखिए तो मेडिन इंडिया लिखा रहता है जो परजान मंत्री जी का भीजन है वह भीजन है कि हमारा सिंग ओन हुझा जै हमारी क्वालिटी इतनी अची हुझा इस में दुनिया के किसी भी देश में हमारा इतना मजबूत करें कि कल हमारे रुपियाज इंटरनेशनल मार्केट में जागते हैं कि सेल होना सुरू हो जाया है। इंट कंपनी से मेरे संग विजय गोयल हैं वो भी अपना सवाल रख रहे हैं। नमस्कार जी मैं विजय गोयल मैं बिटेन के डिप्टी प्राइमिनिस्टर के डेलिगेशन में आय हुआ था और वहां से कई सारी कंपनियां फूड और रिटेल में भी आई थी हैं एक्स्प्लोर करने के लिए तो मैं आप से जानना चाहूंगा कि वहां की कंपनियों के लिए आपके डिपार्टमेंट में क्या-क्या पॉर्चुटीज हो सकती हैं किस तरीके के जॉइन वेंचर किस तरीके की पार्टनर्शिप हो सकती है सो देट कि दोनों कंट्री का बिजनस और बड़े देखिए वो डाइरेक्ट हमारे मिनिस्ट्री से डिपार्टमेंट से संबंदित नहीं है चुकि हमारा जो डिपार्टमेंट है उसका जो मेन परपस है वो है कि हम लोगों को कैसे भूग से बचाबे और इसके लिए जो पिछ किया है एक यारा राजियों ने अभी तक उसको एड़ाप्ट किया है लेकिन वहां भी इसको सही ढंग से दो तीन राजियों को छोड़ करके वहां लागू नहीं हुआ है और उसके मताविक जो खाद सुरक्षा कानून है पहले क्या था कि जो हमारा पीडियस ता पब्लिक किलो आज एक महिना में मिलता था दो रुपे की लोगे हूं तीन रुपे की लो चावल पूरे देश में दूसरा जो है था भी पील था जिसको चार रुपे की लोगे हूं चावल मिलता था एपील था जिसको चार रुपे की लोगे हूं और आट रुपे की लो चावल मार्क में यह कढ़िक कभर हो जाता था मार्केट में क्या था कि अब यहू का दाम जदि उसको चारुप निलता है तो मार्केट में पचीश रूपया है यह होता था लेकिन जो नया सुरक्षा काणून खाद सुरक्षा कानुन बना उसके मताविक एपीएल बीपीएल सबको खतम कर अब एक ही केटेगरी रहा है एक अंतोदे रहा है जिसमें 35 किलो आनाज मिलेगा और दूसरा केटेगरी रहा है कि हर एस्टेट में परसेंटेज बना दिया गया है कि इसे स्टेज में बिहार में जैसे 86 परसेंट है चाप पचासी परसेंट साहर गाउं में है चौतर परसेंट साहर में है उनका जो है जो बेनिफिसरीज हैं उनको आप लिस्ट मनाईए कार्ड दीजिए उनको सब को दो रुपे किलो गेहूं तीन डुपे किलो चावल मिलेगा लेकिन उसमें यह कहा कि पहले 35 केजी मिलता था पर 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 पड़ी बार के उपर में अब है पर ब्यक्ति के म आपंच केजी मिलेगा तो जिदि एक परिवार में पांच आदमी है तो 25 केजी मिलेगा लेकिन 25 केजी मिलेगा 2 गेहूं 3 गेलो चाबल के दर्से के अगत है कि मिलेगा जो कानून बना है वो कानून को जिदी इमांदारी पुरुबक चेहकते हराज सरकार जो है अपना लिष्ट बना करके कर ले तो भी बहुत हद तक में कम से कम इतना तो गैरेंटी होई जाएगा कि कोई आदमी भूखा नहीं रहेगा जो आपका जो है कि उसका क्या-क्या मालते बाहर सजिप कुई मालते है काते हैं हमारे में क्या इंसेंटिव से है हमारे जुएन सेकरेटरी हैं वो बतला सकते हैं लेकिन विह हमारा डिपार्टेमेट का मामला नहीं है रूड़की से उतरा खंट से भी यहां पर लोग मौझ Qin हैं डॉक्टर रशोनी चौधरी हैं और क्रशी से रिलेटड काफी जानकारी रखते हैं पढ़ाते भी हैं मेरा आपसे एक सवाल है कि जो जिस तरह से अब धीर धीरे हमारे नौजवानों का रुजहान अब एग्रिकल्चर एजुकेशन में होता जा रहा है अब हम देख रहे ह है तो उन्होंने भी काफी कॉलेजिस में मानेता दी है बीसी अग्रिकल्चर और एमसी अग्रिकल्चर बाठेकरम को लेकिन यह सारे कोर्सेज जहां चल रहे हैं और नौजवानों का रुजहान हमारी कृशी अग्रिकल्चर में अपना भविश्य बनाने का चल रहा है तो फ अच्छी बात है कि नए सरकार में और नर força मोडीजी की जो नठित्य। प्रिकल्चर कहले है उसमें जो एक गवर्ननस का जोiba नारा दीया गया है और इसमें इसमें जो सबसे अच्छी बात हुई है कि पहले तो 8 के अलग-अलग माकाम काम करते थे यही जी सरकार में एक मंतर बिढ़आ मिपार्ट्मेंट कोत्व में चला जाता था इन्वाईरनामेंट का मामला है इंड़स्ट्री उसके खिलाफ कोके मुझस बिढ़ां चला जाता था तो अब क्या गता है कि यह सारा का सारा जगा पर जो है कंबाइंड वे में प्राइम प्रदानमंत्री जी अपने से ले रहे हैं और कड़ी-कड़ी हम समझते हैं कि सारे के सारे विभाग का उन्होंने ले लिया है और अच्छा मतलब अधियन हुआ है उसमें तीन गंटा चार गंटा पाँच गंटा एक एक ड करके water resources ministries को से लेकर के poor processing को लेकर के खाद मंटराले से लेकर के एक डी culture ministry से लेकर के सब का यह कर करके और जैसा कि आपने कहा कि जो बच्चों का रुजवान है चुकि के ऐसा होता है जब घृत करांती चली थी नारा चला था उस समय में काफी इंजजिनियर लोग छोर छोर कर कि आ गये थे खिती करने के लिए की लेकिन फिर वो जो है द Crus wanna seo ke बद उनका जो है वह निरासा मुंदासा और इसकी हांत करा तो इसलिए इस्में हम्हारे पास में और di HR नहीं बतरा सकते हैं कि हमारे पास मैं क्या योजना है जुकि अभी सरकार को बने बहुत- zabillas हुए हैं लेकिन इन सारे चीजों के उपर में सरकार का काम चल रहा है और उसको हम सब लगते हैं कि हमको लगता है कि यह जो है पांच्छा मेने के अंदर में एक मुर्थ के रूप में आपके सामने में आएगा